मुंबई में 30 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी 19.45 करोड़ में देने की डील कर शातिरों ने पटना के रहने वाले अरविंद कुमार से 18 करोड़ चौरासी लाख रुपए की ठगी कर ली। और अरविंद चित्रगुप्त नगर के रहने वाले हैं और इन्होंने पटना के पत्रकार नगर थाना में मुंबई के रहने वाले और रियल एस्टेट के बिजनेस से जुड़े पाँच लोगों पर ठगी का आरोप लगाया और उन्होंने मुंबई में लोखंडवाला के रहने वाले मनोज सेनानी और उनकी पत्नी अंजलि सेनानी, अंधेरी वेस्ट के सुमित चावला और उनकी पत्नी शवाना चावला और बांद्रा के दिलीप मेहता के खिलाफ रविवार देर शाम एफआईआर दर्ज करा दिया। और वहीं आपको बता दें कि अरविंद के बच्चे मुंबई में रहते हैं और इनका अक्सर वहां आना जाना होता है और Rudra Tara international private limited के नाम से इनकी एक प्राइवेट कंपनी भी है और ये मुंबई में कुछ कारोबार करने की प्लानिंग भी कर रहे थे। और अरविंद ने पुलिस को बताया कि मुंबई आने जाने के क्रम में मनोज सेनानी और अंजलि सेनानी से उसकी जान पहचान हुई थी और दोनों किसी काम से पटना आए और अरविंद से मिले और प्रॉपर्टी के डील की बातचीत हुई। और अरविंद ने पुलिस को बताया कि मनोज सेनानी और उनकी पत्नी ने ही शेष तीन लोगों से उनको मिलवाया था और कई किस्तों में ये पांच लोग 2019 तक 16.50 करोड़ रुपए ले चुके थे और बाकी रुपए बाद में लिए और इन लोगों ने कुल 18 करोड़ चौरासी लाख रुपए ठगे और मुंबई के कारोबारियों और अरविंद के बीच इस डील को लेकर एग्रीमेंट भी हुआ था और एग्रीमेंट के कागज अरविंद पुलिस को दे चुका है और पीड़ित ने पुलिस को बताया कि इस मामले पर मुंबई के इन कारोबारियों के बीच तीन बार एग्रीमेंट बना, लेकिन आरोपी अपनी बातों पर खरा नहीं उतरे। और वहीं पत्रकार नगर के थानेदार मनोरंजन भारती के अनुसार एफआईआर दर्ज हो गई और पुलिस ने इस केस की जांच शुरू भी कर दी। और वहीं मुजफ्फरपुर जिले के सकरा थाना क्षेत्र के झिटकाई गांव में रविवार रात सूचना पर शराब बरामद करने गई पुलिस की टीम को ग्रामीणों ने बंधक बना लिया और छापेमारी में शराब नहीं मिलने से लोग आक्रोशित हो गए और पुलिस पर बेवजह परेशान करने का आरोप लगाने लगे। और इसके बाद दरोगा अंजार आलम को कमरे में बंद कर उनकी जमकर पिटाई की गई और अन्य पुलिसकर्मियों पर पथराव कर भगा दिया गया। और उधर सूचना मिलने पर थानेदार सरोज कुमार अतिरिक्त फोर्स लेकर मौके पर पहुंचे और पुलिस को देखते ही स्थानीय लोगों ने दोबारा छत पर से पथराव शुरू कर दिया और अचानक हुए हमले में पुलिस को पीछे हटना पड़ा। और इसके बाद सकरा पुलिस ने करीब 10 राउंड हवाई फायरिंग की, तब जाकर भीड़ तितर-बितर हुई और बंधक बने दरोगा अंजार आलम को छुड़ाया गया। और इसके बाद पुलिस ने उपद्रवियों की दौड़ाकर पिटाई की। हालांकि पुलिस फायरिंग की पुष्टि नहीं कर रही है और पुलिस की पिटाई से करीब एक दर्जन ग्रामीण जख्मी है और घायल दरोगा और जवानों का सकरा अस्पताल में इलाज कराया गया, जबकि ग्रामीण छुप कर इलाज करा रहे और पुलिस ने मौके से आधा दर्जन लोगों को हिरासत में भी लिया। और वहीं बताया जाता है कि रविवार देर रात करीब एक बजे सकरा पुलिस गांव में एक घर पर छापेमारी करने पहुंची और वहां पर तलाशी अभियान चलाया गया, लेकिन शराब की बरामदगी नहीं हुई और पुलिस कार्रवाई देखकर आसपास के काफी संख्या में लोगों की भीड़ जुट गई और शराब नहीं मिलने पर लोग आक्रोशित होकर पुलिस की टीम से विवाद करने लगे और धीरे धीरे मामला बढ़ता गया और ग्रामीणों ने मारपीट शुरू कर दी और तीन जवानों को एक महिला ने दबिया से काटकर जख्मी कर दिया और एक जवान को 25 टाके लगे और सकरा थाना की तीन पुलिसकर्मी लापता हैं और वह उक्त घटना के समय मौजूद थे। लेकिन इसके बाद अचानक से छत पर से पथराव होने लगा और इस दौरान तीनों छुपने लगे थे और इसके बाद जब मामला शांत हुआ तो उन तीनों की खोजबीन की गई, लेकिन तीनों की कोई जानकारी नहीं मिली है और पुलिस अपने सूत्रों से उनका पता लगाने में जुटी हुई है। और वहीं बिहार में भले ही शराबबंदी है, लेकिन मान्य लोगों के परिवार वालों को शराब मिलने में दिक्कत नहीं हो रही है। और पटना के डिप्टी मेयर रजनी देवी का बेटा आशीष अपने मित्रों के साथ शनिवार की देर रात पटना के देगा थाना क्षेत्र के कुर्जी मोड़ के पास एक मकान में शराब पार्टी कर रहा था और देर रात पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी कर डिप्टी मेयर के बेटे आशीष को उसके मित्र के साथ गिरफ्तार कर लिया। और छापेमारी के दौरान पुलिस को शराब की तीन खाली बोतलें भी मिली है और वहीं पुलिस ने ब्रेथ एनालाइजर से जांच की तो शराब पीने की भी पुष्टि हुई और पुलिस ने डिप्टी मेयर के बेटे और उसके साथियों को जेल भेज दिया। और वहीं बताया जा रहा है कि मामला शनिवार की देर रात का है और आशीष अपने तीन दोस्तों के साथ शराब पार्टी कर रहा था और तीनों कमरा अंदर से बंद कर शराब पी रहे थे और इस दौरान पुलिस मौके पर पहुंच गई और आशीष और उनके अन्य तीनों दोस्तों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं आपको बता दें कि हाल ही में बिहार में शराब के ट्रक को जब्त कर लिया गया था और इस पर छह हजार चार सौ बयासी लीटर शराब मिली थी और इसको पंचायत चुनाव में खपाने के लिए बंगाल से लेकर आया गया था। और शराबबंदी कानून लागू होने के बाद भी सूबे में कई बार शराब की तस्करी के मामले सामने आए हैं।